सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा दिनांक 24 मार्च 2022 को सभी डाइट प्राचार्य और जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी को एक पत्र लिखा गया है। यूपी टेट की अब तक जितनी बार परीक्षाएँ हो चुकी हैं और डीएलएड के जितने बैचेज हो चुके हैं, पहले जो बीटीसी चलता था और 2017 के बाद से डीएलएड के बैचेज चल रहे हैं, उन सबके मार्कशीट और सर्टिफिकेट के सत्यापन के संदर्भ में ये पत्र लिखा गया है। बहुत से डाइट प्राचार्य के द्वारा या फिर जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के द्वारा सब कुछ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान पीएनपी कार्यालय को पत्र लिखा जाता था। उन्हीं को पत्रों को रोकने के लिए ये सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा पत्र लिखा गया है कि सब कुछ वेबसाइट पर अवेलेबल है। यूपी टेट के सभी वर्षों के रिजल्ट अवेलेबल है, यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट बताई गई है और डीएलएड के सभी मार्कशीट और सर्टिफिकेट भी अवेलेबल करा दिए गए हैं। तो यहाँ पर पीएनपी कार्यालय के द्वारा निर्देशित ये किया गया है कि आप सभी वेबसाइट के माध्यम से ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करिए। शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में जब भी अभ्यर्थी यूपी टेट या फिर डीएलएड का सर्टिफिकेट लगाता है तो इसी प्रकार से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाता है और पीएनपी का एक बहुत बड़ा रोल है आपके शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में नियुक्ति पत्र पाने के संदर्भ में। तो अगर आपके भी डॉक्यूमेंट में कुछ गलती है तो समय रहते इसको सुधार जरूर करवा लें। समय समय पर विभिन्न जिलों के डाइट प्राचार्य के द्वारा इसके लिए अगर आपके डीएलएड के मार्कशीट या फिर सर्टिफिकेट में कुछ गड़बड़ी है तो उसके लिए संशोधन की प्रक्रिया चलाई जाती है। एक बार बल्क में डाइट प्राचार्य के द्वारा एक ज़िले में आवेदन मांग लिए जाते हैं और वहां से पीएनपी कार्यालय को फॉरवर्ड किया जाता है। यही एक प्रोसेस है जिसके माध्यम से आप अपने डीएलएड के मार्कशीट या फिर सर्टिफिकेट में करेक्शन करा पाते हैं। आप डायरेक्टली पीएनपी को से कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे अपने मार्कशीट या फिर डॉक्यूमेंट में करेक्शन कराने के संदर्भ में। आपको डाइट के माध्यम से ही होकर के जाना होगा। तो आप अपने ज़िले के डाइट में पता करते रहिए, जब भी इस प्रकार का कोई संशोधन का प्रक्रिया चले तो अगर आपके भी डॉक्यूमेंट में कुछ गड़बड़ी है जो कि पीएनपी से संबंधित है, जैसे कि डीएलएड वाले अभ्यर्थी या फिर यूपी टेट वाले अभ्यर्थी, तो वो सभी आवेदन कर सकते हैं। हालांकि यूपी टेट में करेक्शन करने का प्रोसेस अलग होता है, इसके लिए आपको डाइट के माध्यम से ही आवेदन कराना होगा और बाकायदा डीडी बनती है, डिमांड ड्राफ्ट बनता है पीएनपी के नाम से, और उसमें लगभग तीन से चार महीने का वक्त लग जाता है। तो अगर आपको शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में शामिल होने से पहले एक बार और यूपी टेट की परीक्षा में या फिर सीटेट की परीक्षा में सम्मिलित होने का मौका मिल रहा है तो आप उसमें आवेदन करके नए तरीके से अपना सीटेट जरूर क्वालिफाई कर लीजिएगा, क्योंकि करेक्शन तो हो जाता है यूपी टेट में, लेकिन बहुत लेंदी प्रोसेस है और बहुत कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है और डाइट पर भी आपको सही से रिस्पॉन्स नहीं दिया जाता है। इस वजह से अगर आपको मौका मिलता है तो एक बार और यूपी टेट या फिर सीटेट का सर्टिफिकेट आप ज़रूर पास कर लें। और अगर बात करें सीटेट के, तो सीटेट में कोई भी करेक्शन का प्रावधान नहीं है सीबीएसई के द्वारा। उनका स्पष्ट शब्दों में कहना है कि अगर आपके डॉक्यूमेंट में कुछ गड़बड़ी हो गई है तो आपको अगला सीटेट पास करना होगा, करेक्शन का कोई भी प्रावधान सीबीएसई के द्वारा नहीं होता है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।